नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. एक बार फिर से किसान आंदोलन करते हुए नजर आ रहे हैं, सड़कों पर अपनी मांगों को लेकर उतर आए हैं और ऐसे में देखा जा रहा है कि पंजाब और हरियाणा से निकले किसान जो दिल्ली की तरफ कूच कर रहे हैं, शंभू बॉर्डर पर उनके साथ किस तरह से पुलिस का कड़ा एक्शन देखने को मिला है। बीते कल देखा गया कि किस तरह से किसानों पर गैस के गोले बरसा दिए गए, आंसू गैस के गोले उन पर बरसाए गए, वो भी ड्रोन के जरिए। इतना ही नहीं, लाठीचार्ज होता हुआ नजर आया, पथराव होता हुआ नजर आया। आखिरकार यहाँ पर किसान जो मांग कर रहे हैं, उन मांगों को देखते हुए यहाँ पर उन पर इतना अत्याचार क्यों किया जा रहा है? क्योंकि कील और कांटे तक उनकी राह में बिछा दिए गए हैं, बैरिकेड्स लगा दिए गए हैं और लगातार विपक्ष अब यही सवाल खड़े कर रहा है कि केंद्र सरकार उनकी मांगों को पूरा करने की बजाय उन पर यह जुर्म और अत्याचार क्यों कर रही है। इसी बीच देखा जाए तो ना सिर्फ कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने छत्तीसगढ़ में जनसभा को संबोधित करते हुए अपनी बात रखी, बल्कि अब यहां पर कांग्रेस राष्ट्रीय महासचिव सचिन पायलट भी उतर आए हैं। सचिन पायलट ने भी राहुल गांधी के समर्थन में ही अपनी बात कही है। उन्होंने भी साफ तौर पर कहा है कि वह एमएसपी कानूनी तौर पर लेकर आएंगे और राहुल गांधी ने छत्तीसगढ़ में यह बात कही थी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के बीच, लेकिन अब सचिन पायलट भी समर्थन देते हुए नजर आए। सुनिए जरा कि पायलट ने क्या कुछ कहा।
ये जो लगातार किसान आंदोलन कर रहे हैं, ये सरकार की जिद है कि अपने अड़ियल रवैये के कारण लोगों का समाधान नहीं हो रहा। हमने कांग्रेस पार्टी ने ये घोषणा करी कल, खड़गे जी राहुल जी ने छत्तीसगढ़ के अंदर, कि हमारी सरकार बनेगी तो हम एमएसपी को एक कानूनी प्रावधान बनाएंगे ताकि किसानों के साथ जो आज धोखाधड़ी हो रही है, उनको लागत के हिसाब से उनको अपनी फसल का पैसा नहीं मिल रहा है। हमने तो कमिटमेंट किया है, कांग्रेस पार्टी ने औपचारिक कमिटमेंट किया है एमएसपी को सरकारी जमला पहनाकर लागू करने का। और ये केंद्र सरकार है जो किसानों की हितैषी बनती है, लगातार किसान आंदोलन कर रहे हैं, उनके हितों को ताक पे रखकर तीन काले कानून बनाए, फिर डेढ़ साल एजिटेशन रहा, सैकड़ों लोगों की मौत हो गई, वो विड्रॉ करे, और ये कमिटमेंट किया था दो साल पहले कि हम एमएसपी पे कानून बनाएंगे। अब सरकार का कार्यकाल खत्म हो रहा है तो सरकार को अपने वादे पर खरा उतरना चाहिए था। और अगर आंदोलन किसान कर रहे हैं तो बजाय कीले लगा देना, उनको रोकना, बैरिकेडिंग लगाना, पुलिस बल प्रयोग करना, उनकी आवाज़ को दबाना, उससे बेहतर होता उनको बुलाकर उनसे वार्ता करते और इस समस्या का समाधान ढूंढते।
देखो
मुझे नहीं लगता कि केंद्र सरकार किसानों के हित में काम कर रही है। किसानों के साथ उन्होंने बहुत सारे वादे किए हैं, लेकिन जुमलाबाजी हुई है, उनके साथ न्याय नहीं हुआ है।
विपक्ष की चाल बता रहे हैं इसको जो बीजेपी के तमाम।
इतने सैकड़ों हजारों लाखों की संख्या में पूरे अलग-अलग राज्यों से किसान आंदोलित क्यों हैं? इस पे कांग्रेस तो उनको एक नैतिक समर्थन करती है क्योंकि उनकी मांग से हम, हम सहमति रखते हैं, लेकिन ये किसानों का आंदोलन है, इसमें राजनीति कोई नहीं है। सरकार को जिद छोड़नी चाहिए, किसानों की मांग मांगनी चाहिए, और जिस प्रकार का बल प्रयोग कर कर उनकी आवाज़ को दबाया जा रहा है, ये किसान इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे।
लोकसभा चुनाव को लेकर क्या?
साफ तौर पर पायलट ने भी कह दिया है कि कांग्रेस अगर सत्ता में आती है तो वह भी एमएसपी कानूनी तौर पर देंगे। तो अब यहाँ पर आने वाले समय में यही देखना होगा क्या वाकई में कांग्रेस अपना वादा पूरा करेगी या फिर नहीं, क्योंकि देखा तो ये भी गया है कि इस पथराव में जो किसान घायल हुए हैं उन किसानों से फोन पर बातचीत की है राहुल गांधी ने और साफ तौर पर कह दिया है कि हम आपके साथ हैं। अब आने वाले समय में देखना होगा कि ये किसान दिल्ली की तरफ कूच करने में कामयाब हो पाएंगे या नहीं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।